सरकारी एक जमाना होता था, सतीश के सिंह जी, गाँव में टीयर टू टीयर थ्री cities में माँ बाप कहते थे भाई शादी बिटिया की वहीं करेंगे जहाँ सरकारी नौकरी हो। क्यों? क्योंकि टेंशन नहीं होगी, नौकरी लगातार आएगी, प्राइवेट की तरह नहीं है। अब तो सरकारी में भी देखिए तीन तीन तारीख हो जा रही है, सैलरी नहीं आ रही है। आचार्य प्रमोद कृष्णम, ये फ्रीबीज की राजनीति, ये रेवड़ी की राजनीति देश को कहीं लेके जा रही है? मुझे तो लगता है नहीं। आचार्य जी।
हाँ, देखिए ऐश्वर्या, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इशू है इस देश में। एक्चुअली क्या सरकार का काम होता है कि भाई जहाँ कुछ अभाव है उसकी मदद करो। किसी को अच्छी शिक्षा नहीं मिल पा रही है तो उसे अच्छी शिक्षा दो। जब शिक्षा लेने के बाद रोज़गार नहीं मिल पा रहा तो उसे अच्छा रोज़गार मुहैया कराओ, और किसी को अच्छे इलाज की ज़रूरत है उसे अच्छा इलाज मुहैया कराओ। ये जो कोविड का काल आया, इसमें सरकार ने एक फ़ैसला लिया कि भाई कम से कम खाने के लाले ना पड़ें, लोग भूखों ना मरें, बीमारी है, महामारी है, तो उसके लिए एक फ़ैसला लिया। ये अच्छा अच्छी पहल थी। किसी की मदद करना अच्छी पहल है, किसी की मदद करने की योजना बनाना अच्छा फ़ैसला है। लेकिन ये जो सरकार है ये किसकी है? ये हमारी है। देश किसका है? हमारा है। आखिर हमें जो कोई फ्री चीज़ दे रहा है वो ले किससे रहा है? सरकार के पास अपना बजट तो कुछ होता नहीं, सरकार कहीं से ला के थोड़ी देती है। सरकार क्या है? हमारे आपके बीच में से लोग जाते हैं, वही सरकार बनाते हैं और सरकार देश का ख्याल रखती है। लेकिन हो क्या गया है कि हम ये सोचते हैं कि हमें फ्री में कुछ चीज़ मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, और हम फ्री में सामान देने वालों का समर्थन कर देते हैं। ये बीमारी यहाँ से शुरू होती है। अब वो फिर आदत बन जाती है। सरकार एक जेब से निकालती है, दूसरे जेब को दे देती है। सरकार कहाँ से लाएगी? सरकार का कोई अलग खजाना है क्या? इस देश के अंदर तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट लोग हैं जो दिन रात मेहनत करते हैं, जो दिन रात एक कर देते हैं और मेहनत करके वो सरकारी सेवाओं में है तो जनता की सेवा करते हैं, और वो अगर बिजनेस करते हैं, प्राइवेट बिजनेस करते हैं, कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, कोई लिमिटेड कंपनी, कुछ ऐसे हैं जो छोटे-छोटे दुकानों पे अपना गुजारा करने के लिए अपना पेट भी भरते हैं, परिवार का पेट भी भरते हैं और उससे कुछ पैसा कमाते हैं, उससे टैक्स देते हैं। वो टैक्स सरकार लेती है और उस टैक्स से जहां अभाव है उसको ठीक कर देती है। लेकिन अब ये एक फैशन बन गया है, अब ये विकृति बन गई है और ये बीमारी बहुत बड़ी है। ये आज ना कल, कल ना परसों, ये विस्फोट होना ही है और होना ही था। जो हिमाचल में हो रहा है वो उसका एक उसकी एक झलक है। हो क्या गया है कि पॉलिटिकल पार्टीज, इसमें बीजेपी, कांग्रेस, आम, आम आदमी पार्टी, उसका उसका विषय नहीं है। विषय है एक सिस्टम का, पॉलिटिकल सिस्टम और डेमोक्रेटिक सिस्टम कहाँ पहुँच गया है। आज एक आदमी, मैं जब उत्तर प्रदेश में, मैं उस समय कांग्रेस में था और उत्तर प्रदेश में 2022 का चुनाव चल रहा था, तो एक बैठक हो रही थी, उसमें ये बात आई कि साहब हम उत्तर प्रदेश को कैसे जीतें। तो उसमें एक सलाह, मैं नाम नहीं लूँगा नेताओं का, बड़े नेता हैं सब, उसमें एक प्रस्ताव आया, उसमें एक सुझाव आया कि साहब ऐसा करो कि हम अगर जीते तो हम महिलाओं को स्कूटी देंगे, क्योंकि किसी ने साइकिल देने की बात करी थी, किसी ने लैपटॉप बांटने की बात करी थी, किसी ने मोबाइल बांटने की बात की, तो सबसे ज़्यादा बड़ा लालच दिया जाए। तो फिर मैंने उस मीटिंग में ये कहा कि भाई स्कूटी अगर दी जाएगी तो इसका तो बहुत बड़ा बजट बनेगा, कितना बजट बनेगा, तो उसका बाकायदा बजट तैयार करने का आदेश दिया गया और उसमें कई हज़ार करोड़ का जो बजट था वो आया। मगर ये जो बात है कि हम स्कूटी देंगे तो कोई कहेगा कि साहब हमें वोट दे दो तो हम मोटरसाइकिल दे देंगे, फिर कोई कहेगा हम कार दे देंगे, और अगर इसी तरह चलता रहा तो ये डेमोक्रेटिक सिस्टम पूरा फेल हो जाएगा, क्योंकि ये देश ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, फ्रांस की तरह नहीं है, ये बहुत बड़ा देश है, इसकी एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, डेढ़ सौ करोड़ का देश है। डेढ़ सौ करोड़ में अगर लोगों को ये लगता रहा कि हम अगर वोट देने, वोट उसे देंगे जो हमें फ्री खाना देगा, वोट उसे देंगे जो फ्री पानी देगा, वोट उसे देंगे जो फ्री बिजली देगा, वोट उसे देंगे जो हमें कपड़े पहनाएगा, वोट उसे देंगे जो हमें मोटरसाइकिल देगा, तो फिर एक दिन ये सिस्टम चरमरा जाएगा, लोग काम करना छोड़ देंगे। मैं पूरे के पूरे, मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ कि अगर कहीं महामारी आ जाए या अगर कोई ऐसी आपदा आ जाए तो उसमें जनता की मदद करना सरकार की ड्यूटी बनती है, लेकिन ये जो एक इसको पॉलिटिकलाइज कर दिया गया है कि राजनीतिकरण हो चुका है इस बात का कि हम चुनाव लड़ने जाएं और हम कहने के साथ पहली सरकार ने क्या दिया था, पहली सरकार ने अगर दस रुपये दिए थे तो हम उसको सौ कर दें, सौ दिए थे तो हम उसको हज़ार कर दें, हज़ार दिए तो हम दो हज़ार कर दें, आएगा कहाँ से, हमारी ही जेब पे पड़ेगा। लेकिन ये सिस्टम ठीक नहीं है, इसलिए इस बात पर पूरी पॉलिटिकल पार्टीज़ को खुले दिल से in the interest of nation, देश के हित में सोचना चाहिए, सभी को सोचना चाहिए, वरना हिमाचल प्रदेश की जो स्थिति हो रही है वो सब जगह होगी।
हिमाचल प्रदेश के नहीं है सुधांशु जी, और आज आप भी हाई मॉरल ग्राउंड नहीं ले पाएंगे। अभी आप बोलेंगे अखिलेश जी ने लैपटॉप मोबाइल का बात दिया, भाटी जी बोलेंगे आपने महाराष्ट्र में छत्तीस हजार करोड़ सालाना का आपने वादा किया है और आपकी महाराष्ट्र की इकोनॉमी नहीं है, इसलिए क्योंकि महाराष्ट्र में अभी इलेक्शन आने वाले हैं, थोड़ी सी बीजेपी की हालत डिली डैली है, ये आप भी जानते हैं, आप मानेंगे नहीं on air, but that's the reality. तो अभी आप अरविंद केजरीवाल के अभी कुलदीप कुमार जुड़ रहे हैं, कैमरा उनका कनेक्ट हो रहा है, आप कैसे उनको बोलेंगे कि तुम फ्री पानी मत दो, तुम फ्री बिजली मत दो? ये हम पहले दक्षिण में देने देखा था, याद है डीएमके या फिर एआईडीएमके में से किसने शुरू किया था, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी बाकायदा, उसमें पंखा रखा था, चूल्हा रखा था, टीवी रखा था, सर क्या क्या था? चावल था, गेहूं था, गैस थी, ये सब देंगे अगर हमको वोट दोगे तो। आप उसका रिफाइंड वर्जन कर रहे हैं। सुधांशु जी, आज आप कैसे मॉरल हाई ग्राउंड लेंगे हिमाचल प्रदेश में सरकारी नौकरों की, सरकारी कर्मचारियों की तनख्वाह नहीं गई है, तीन तारीख हो गई है, यही हालत दूसरे प्रदेशों में भी होगी और आप भी उसको फॉलो कर रहे हैं। और आपकी पार्टी तो एंटी रेवड़ी पॉलिटिक्स क्या क्या बोला था सुधांशु जी?
देखिए ऐश्वर्य जी, यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा जो आचार्य जी ने भी कही, उससे आगे लेते हुए। कल्याणकारी राज्य की अवधारणा भारत के संविधान की मूल अवधारणा है। जो गरीब है, जो वंचित है, जो निर्धन है, उसको जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को पहुंचाना। दोनों में अंतर क्या है? एक होता है कि आप व्यवस्थित ढंग से एक सर्वे, ये जरा इको हो रहा है, इसको ठीक करा दीजिएगा। व्यवस्थित ढंग से सर्वे करें, विश्लेषण करें और यह तय करें कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनको आवश्यकता है और उनको वो चीज मुहैया कराएँ। यह है कल्याणकारी राज्य। जैसे 2014 जीतने के बाद आप याद करिए, 2014 के जस्ट चुनाव से पहले, अरे ये लगातार इको हो रहा भाई, इसको ठीक करवाइए। ये ताल कटोरा स्टेडियम में कांग्रेस की आ, नेशनल कन्वेंशन था और उस समय राहुल गांधी ने आदेशात्मक शैली में कहा था मनमोहन सिंह जी से कि प्रधानमंत्री जी हमें सब्सिडी वाले छह नहीं बारह सिलेंडर चाहिए।
करा रहा हूं
ये होता सबको दे दो। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने क्या कहा, जो समृद्ध हैं, सक्षम है, अगर हो सके तो सब्सिडी छोड़ दें, और एक करोड़ से अधिक लोगों ने छोड़ दिया था। यह होता है कि जो लोग आप, जो जिन लोगों को आवश्यकता उन्हें देना। जैसे हमने कहा अस्सी करोड़ लोगों को राशन देंगे, हमने कहा कि पचास करोड़ लोगों को स्वास्थ्य बीमा की सुरक्षा देंगे, हमने कहा कि करीब बीस से अधिक करोड़ लोगों को गैस देंगे। हमने ये नहीं कहा कि सबको बांट देंगे। और उसके साथ साथ हमने एक और बात भी कही, हमने ये कहा कि जिन लोगों को, जिन लोगों की आवश्यकता है, जिन लोगों को जिस प्रकार की, अरे भाई ये लगातार बहुत डिस्टर्बेंस हो रहा भाई, बात करने में बहुत मुश्किल हो रही है भाई,
मैं आपका ऑडियो डिस्कनेक्ट करके दोबारा कनेक्ट करा रहा हूं, आप बोलते रहिए जी, बोलिए बोलिए बोलिए, आपका डिस्कनेक्ट हो रहा है, कनेक्ट, आप बोलिए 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 सुधांशु जी, आप अपनी बात पूरी कीजिए।
बहुत मुश्किल हो रहा है आपको ऐश्वर्य जी बात करने में।
ओके, कोई नहीं।